Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी को नवरात्रि की पूजा सामग्री दिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको नवरात्रि पूजा के लिए माता की मूर्ति या फिर माता की फ़ोटो लेनी है। तो माता की मूर्ति ले लीजिए आप, या आप माता की फ़ोटो अपने मंदिर की जो होगी वही आप ले सकते हैं, नई लाना कंपलसरी नहीं है। तो सबसे पहले माता की मूर्ति या फिर माता की फ़ोटो ले लीजिए। उसके बाद आपको लेने हैं पूजा के लिए फूल और फूल माला। माता को चढ़ाने के लिए आप कोई सा भी फूल ले सकते हैं। लाल रंग का फूल माता को सबसे अधिक प्रिय है, तो या तो आप लाल रंग का फूल लें या फिर जो फूल फूल माला मिल जाए वो आप ले सकते हैं। फिर माता को चढ़ाने के लिए चुन्नी लेंगे। माता को उड़ाई जाएगी चुनड़ी, तो इसीलिए आपको माता को उड़ाने के लिए एक लाल रंग की चुन्नी लेनी है। और उसके बाद आपको एक कलश लेना है कलश स्थापना के लिए। कलश जो है आप मिट्टी का ले सकते हैं, पीतल का ले सकते हैं, तांबे का ले सकते हैं। अगर तीनों ही नहीं मिल पा रहे हैं किसी भी कारण से तो आप स्टील का भी ले सकते हैं। फिर लेंगे पांच आम के पत्ते या फिर पांच अशोक के पत्ते, और उसी के साथ साथ दुर्वा लेंगे गणपति जी को चढ़ाने के लिए। फिर गणपति जी की मूर्ति लेंगे। मूर्ति अगर गणपति जी की नहीं हो आपके पास तो आप सुपारी से भी गणपति जी बना सकते हैं। उसके बाद लेंगे एक पानी वाला नारियल। तो आपको जो नारियल लेना है वो ऐसे जटा वाला होना चाहिए और उसमें अंदर पानी होना चाहिए। आपको ताज़ा पानी का नारियल लेना है। फिर लेना है कुमकुम सिंदूर। तो यहाँ पर मैंने कुमकुम लिया है, आप रोली ले सकते हैं। कुमकुम टीका करने के लिए माता को और कलश पे स्वस्तिक बनाने के लिए आपको रोली या फिर कुमकुम ले लेना है। साथ ही साथ चावल लेंगे। चावल आप हल्दी में पीले भी रंग सकते हैं, थोड़ी हल्दी मिलाकर चावल में उन्हें पीला रंग लीजिए, या फिर आप प्लेन वाइट चावल भी ले सकते हैं। चावल जो है टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। आप पूजा के लिए अलग से चावल ला, ला सकते हैं जो कि टूटा हुआ नहीं हो, क्योंकि पूजा में साबुत अक्षत ही यूज़ होता है। इसके बाद लेंगे इत्र। तो माता को अर्पित करने के लिए इत्र ले लेंगे। आप इत्र की नॉर्मल डिब्बी ले, नॉर्मल जो बॉटल आती है छोटी, वो भी ले सकते हैं। फिर लेंगे धूप बत्ती। पूजा में दिखाने के लिए धूप बत्ती, अगरबत्ती, लोबान इत्यादि आप ले सकते हैं। फिर सुपारी माता को भोग लगाने के लिए, तो अगर ये वाली सुपारी नहीं हो टुकड़ों वाली, तो आप जो है साबुत सुपारी भी ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको पान भी चाहिए माता को पान सुपारी का भोग लगाने के लिए, तो आप पान ले लीजिए और इस प्रकार से सुपारी ले लीजिए। उसके बाद लेंगे मोली। तो मोली लेनी है कलश पर बांधने के लिए, नारियल पर बांधने के लिए, माता को चढ़ाने के लिए, और आपको मोली ले लेनी है। मोली लेने के बाद आपको जो है छोटी सी लुटकी लेनी है। माता को प्रसाद रखेंगे तो उसके लिए लुटकी चाहिए। फिर आपको लेना है कपूर। तो कपूर आपको नौ दिन पूजा में लगेगा माता का हवन करने के लिए, जोत लेने के लिए, तो आप कपूर ले लीजिए। इस प्रकार से कपूर को आप एक एयर टाइट डिब्बी में करके रखिए ताकि जो है कपूर उड़ ना जाए।
फिर आपको हल्दी लेनी है, क्योंकि हल्दी सौभाग्य का प्रतीक होती है, तो माता दुर्गा को हल्दी ज़रूर से चढ़ाई जाती है, तो हल्दी ले लेंगे। और उसके बाद लेंगे लौंग इलायची। नवरात्रि की पूजा में माता को विशेष रूप से लौंग इलायची चढ़ाए जाते हैं, हवन में भी, तो आप जो है माता को चढ़ाने के लिए लौंग इलायची ज़रूर से लीजिए। उसके बाद आपको एक लाल कपड़ा लेना है चौकी पाटे पर बिछाने के लिए, तो लाल रंग का कपड़ा ले लेंगे आप, कोई एक मीटर कपड़ा ले सकते हैं या अगर अपनी चौकी के हिसाब से, चौकी के साइज़ के हिसाब से आप ला सकते हैं। फिर नारियल लेंगे हवन करने के लिए। उसके बाद आपको गेहूं या फिर जौ लेने हैं, तो जौ आपको ले लेने हैं और साथ ही साथ गेहूं लेने हैं। आप सात धान्य, पांच धान्य भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने जौ लिए हैं। उसके बाद नारियल पर बांधने के लिए आपको जो है लाल चुन्नी लेनी है, तो ये नारियल पर बांधने की चुन्नी आती है, वो ले लीजिए आप। अगर ये नहीं हो तो आप लाल रंग का कपड़ा भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपको कलश में डालने के लिए चाहिए एक हल्दी की गांठ, एक सुपारी, एक रुपये का सिक्का और चावल। अगर हल्दी की गांठ नहीं हो तो आप कलश में हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। ये सामग्री हमें कलश के अंदर डालनी होती है। साथ ही साथ अब दीपक प्रज्वलित करने के लिए क्या लें, दीपक और हवन करने के लिए आपको घी लेना है। आप घी जो है ऐसे छोटे-छोटे पाउच भी आते हैं आजकल, वो भी ले सकते हैं अगर बड़ा पैकेट नहीं ले पा रहे हो तो। हवन में आपको घी डालना होता है। दीपक प्रज्वलित करने के लिए आप पूजा का तेल, तिल का तेल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर अखंड दिया आप प्रज्वलित करते हो तो वो भी आप घी या तेल जिस भी हिसाब से आप प्रज्वलित करते हो आप ले सकते हैं। या फिर आप ऐसी जो रेडीमेड बाती आती है वो भी ले सकते हैं दीपक प्रज्वलित करने के लिए रोज़। अगर आप जल्दी में हो तो ये प्रज्वलित करके आपका काम हो जाएगा। फिर दिया लेंगे, जैसा मैंने आपको बताया, आरती करने के लिए माता का दिया लेंगे माता के लिए, और अगर आप अखंड दीपक प्रज्वलित करते हो तो वो भी आप ले लें। उसके बाद गंगा जल लेंगे पूजा में कलश में डालने के लिए, और एक ज्वारों का कुंडा। तो ज्वारों का कुंडा जो है आपको मिट्टी का लेना है। अगर ज्वारों का कुंडा नहीं ले रहे हो तो आप थाली में या परात में भी ज्वारे उगा सकते हैं। यहाँ पर मैंने मिट्टी का कुंडा लिया है, उसे कलर कर लिया है। तो आपको मिट्टी का एक कुंडा ले लेना है। इसके बाद आपको जो है मिट्टी लेनी है, तो साफ़ मिट्टी आपको लेनी होती है नवरात्रि के ज्वारे उगाने के लिए। तो साफ़ मिट्टी करके आप मिट्टी को थोड़ी देर हवा में सुखा के, धूप में सुखा के, उसके बाद उसे साफ़ छन्नी से छान कर ऐसी पन्नी में भर कर रख सकते हैं। और अगर आप ऐसे मिट्टी आपके पास सूखी मिट्टी नहीं हो तो आप डायरेक्ट गमले से मिट्टी भी ले सकते हैं, पर मिट्टी किसी साफ़ जगह से लेनी है। या तो आप गमले की मिट्टी लें या फिर अगर गार्डन में से ले रहे हैं तो साफ़ जगह देखकर ही मिट्टी को लेना है। तो इस प्रकार से मैंने मिट्टी ले ली है ज्वारे उगाने के लिए।
और यही सामग्री जो है आपको चाहिए नवरात्रि पूजा में। साथ ही साथ आपको माचिस ले लेनी है, चंदन और जो कुमकुम होगा वो घोल कर आप पहले ही रेडी करके रख सकते हैं, उसमें ईयरबड डाल कर रख सकते हैं ताकि तिलक करने में आपको आसानी हो। और कलश पर स्वस्तिक भी आप आसानी से बना पाएंगे ईयरबड की हेल्प से। और माता को चढ़ाने के लिए सोलह श्रृंगार की सामग्री भी लेंगे। अगर सोलह श्रृंगार नहीं ले पा रहे हो तो आप पांच श्रृंगार की सामग्री भी ले सकते हैं। माता के लिए चुन्नी, बिंदी, मेहंदी, सिंदूर और नेल पॉलिश इत्यादि आप कुछ ले सकते हैं। फिर केले, प्रसाद इत्यादि फल आपको लेने हैं। कोई से भी फल आप ले सकते हैं, सिर्फ केला भी ले सकते हैं या फिर पांच फल मिलाकर भी ले सकते हैं। फिर जैसा मैंने बताया था, अगर अखंड दीपक प्रज्वलित करते हो तो आपको एक अखंड ज्योत लेनी है, अखंड ज्योत की बाती लेनी है। बाती को ऊपर नीचे करने के लिए एक चिमटी या फिर प्लक्कर आप अपने पास रख सकते हैं। दिए के नीचे रखने के लिए प्लेट और वही जो कॉमन सामग्री काफ़ी तो आपको अपने मंदिर में से ही मिल जाएगी। और माता को प्रसाद में बताशे ज़रूर से चढ़ाए जाते हैं। मैंने ये बताशे घर पर ही बनाए हैं क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर दिवाली के टाइम ही बताशे मिलते हैं। तो आप घर पर भी बताशे बनाकर तैयार कर सकते हैं माता के भोग के लिए चीनी से, या फिर आप जो है मार्केट से लेकर आ सकते हैं। हवन करने के लिए आपको हवन सामग्री की भी आवश्यकता होगी, तो अगर आप हवन सामग्री लाए हो तो उसे भी एयर टाइट डब्बे में स्टोर कर कर रख लें। तो इस प्रकार से हवन सामग्री आपको ले लेनी है और यही सारी सामग्री आपको जो है नवरात्रि पूजा में लगेगी। साथ ही साथ अगर आप हवन नहीं कर पा रहे हैं बड़ा, तो आप ऐसे सामरानी के कप लाकर रख सकते हैं, या फिर आप हवन करने के लिए जो ऐसे उपले होते हैं वो या तो ऑनलाइन ला सकते हैं। ये मैंने होली के टाइम ही घर पर बनाकर रख रखे हैं, तो आप अच्छे से छोटे छोटे कंडे बनाकर उन्हें स्टोर कर सकते हैं किसी कार्डबोर्ड बॉक्स में। तो आप नवरात्रि में जोत लेते लेते टाइम इनका यूज़ कर सकते हैं, आपको बड़ा सा उपला नहीं तोड़ना होगा। ये आजकल ऑनलाइन भी इजीली अवेलेबल होते हैं, आप या तो घर पर बनाएं मेरी तरह या आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Navratri puja विधि का वीडियो मेरे चैनल पर आ चुका है, आप जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद।